Hello friends, आज हम इस एपिसोड में Intermediate Drawing Exam का प्लेन ज्योमेट्री का क्वेश्चन नंबर उन्नीस सॉल्व करने वाले हैं। आज का यह क्वेश्चन English और Hindi लैंग्वेज में एक्सप्लेन होगा। आपको Drawing Exam Guide इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, पास वाले बेल आइकन को ऑल क्लिक करना है। अगर वीडियो आपके समझ में आता है और आपको अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर करना नहीं भूलना है। प्लेन ज्योमेट्री का क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपके पास राउंडर, इसे कंपास भी बोलते हैं, प्रोटेक्टर, स्केल और पेंसिल, इन ज्योमेट्रिकल इंस्ट्रूमेंट की आवश्यकता है। आपको स्क्रीन पर क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, उसका अच्छी तरह से ऑब्जर्वेशन करना है और उसे समझ लेना है। English question section seven, inscribing semicircles. Example number nineteen, to inscribe a semicircles in a sector. Question, inscribe a semicircle in a sector with an angle of thirty-five degree and a radius five centimeter. Hindi प्रश्न विभाग सातवां, नियमित बहुभुजाकृति में अंकित अर्धवृत्त सेमी सर्कल। उदाहरण नंबर उन्नीस, एक वृत्त वर्तुल खंड में अर्धवृत्त सेमी सर्कल अंकित करना। प्रश्न, पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या और पैंतीस डिग्री के कोण के एक वृत्त वर्तुल खंड में एक अर्धवृत्त सेमी सर्कल अंकित करें। मराठी प्रश्न, त्रिज्या पाच सेंटीमीटर व पस्तीस अंश मापाचा कोन असलेल्या वर्तुळखंडात एक अर्धवर्तुळ अंतर्लिखित करा। इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर उन्नीस हमने English, Hindi और मराठी लैंग्वेज में देखा है। अब हम इसे सॉल्व करेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। बच्चों, यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन क्या है, महत्वपूर्ण सूचना क्या है। ये जो सेवन नंबर वाला सेक्शन है, विभाग सातवां, इंस्क्रिबिंग सेमी सर्कल्स, नियमित बहुभुजाकृति में अंकित अर्धवृत्त। जो आपकी फाइनल एग्जाम है वहां पर जो पांच प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इस विभाग का उसमें एक प्रश्न पूछा ही जाता है। तो उन्नीस नंबर वाला और बीस नंबर वाला, ये जो दो क्वेश्चन है, इसमें से आपको एक क्वेश्चन हर साल क्वेश्चन पेपर में आता ही है। तो ये दो क्वेश्चन हमें क्या करना है, परफेक्ट करना है, इस, इसे ज्यादा सॉल्व करने की प्रैक्टिस करना है। चलो अब हम स्टार्ट करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर हमें एक सेक्टर निकालना है। सेक्टर निकालने के लिए उसका एक बेसलाइन हमें लेना है। इस लाइन का डिस्टेंस हमें अप्रोक्सीमेटली लेना है। यहाँ पर नाम देना है ए। अब हमें ए पॉइंट पर प्रोटेक्टर रखना है, उसमें हमें एंगल बनाना है पैंतीस डिग्री का, दस, बीस, तीस और पैंतीस, क्योंकि क्वेश्चन में हमें पैंतीस डिग्री का एंगल दिया है। अब हमें इसे जोड़ना है इस प्रकार से। यहाँ पर लिखना है पैंतीस डिग्री। अब हमें कंपास में डिस्टेंस लेना है, रेडियस लेना है पाँच सेंटीमीटर, क्योंकि सेक्टर बनाने के लिए क्वेश्चन में हमें पाँच सेंटीमीटर यहाँ रेडियस दिया है। राउंडर का कंपास का स्टील वाला पॉइंट हमने ए पॉइंट पे रखा है और इस प्रकार से यहाँ पर आर्क बनाया। इस आर्क ने इस एंगल को यहाँ पर क्रॉस किया है और यहाँ पर क्रॉस किया है। इसे नाम देना है बी, इसे नाम देना है सी। उसके बाद हमें ये जो एंगल है पैंतीस डिग्री का, इसके दो इक्वल पार्ट बनाने हैं। यहाँ पर बाइसेक्टर बनाना है, वो बाइसेक्टर इस सेक्टर को क्रॉस करेगा डी पॉइंट में। तो ये पॉइंट पर स्टील वाला कंपास का पॉइंट रखना है और यहाँ पर एक आर्क बनाना है इस प्रकार से। इस आर्क ने ए सी लाइन को यहाँ पर क्रॉस किया, ए बी लाइन को यहाँ पर क्रॉस किया, पॉइंट मिला। अब हमें कंपास में अप्रोक्सीमेटली इस आर्क के हाफ से थोड़ा ज़्यादा डिस्टेंस लेना है, यहाँ आर्क बनाना है, दूसरे वाले पॉइंट से उस आर्क पर दूसरा आर्क बनाना है। दोनों आर्क एक दूसरे को क्रॉस हुए हैं, वहां पर पॉइंट लेना है, उस पॉइंट को और ए पॉइंट को जोड़ना है इस प्रकार से। इस बाइसेक्टर ने बी सी सेक्टर को जहां पर क्रॉस किया है वहां पर पॉइंट लेना है, उसे नाम देना है डी। उसके बाद इस डी पॉइंट से एक परपेंडिकुलर लाइन निकालना है। वो कैसे निकालना है देखो, डी पर कंपास का स्टील वाला पॉइंट रखना है और यहाँ पर एक आर्क बनाना है, दूसरा आर्क राइट साइड को बनाना है। इसमें डिस्टेंस हमने अप्रोक्सीमेटली लिया है, रेडियस हमने अप्रोक्सीमेटली लिया है। यहाँ पर एक पॉइंट मिला है, यहाँ पर एक पॉइंट मिला है, दो दोनों में से एक पॉइंट पर हमें कंपास का स्टील वाला पॉइंट रखना है। डी से थोड़ा ज़्यादा रेडियस कंपास में लेना है या डिस्टेंस लेना है और यहाँ पर एक आर्क बनाना है, दूसरा आर्क यहाँ पर बनाना है और उसी रेडियस से उस आर्क पर दूसरे वाले आर्क बनाने हैं। दोनों आर्क एक दूसरे को क्रॉस हुए, वहाँ पर पॉइंट लेना है, उस पॉइंट को और डी पॉइंट को जोड़ना है। इस प्रकार से डी से जाने वाला परपेंडिकुलर लाइन हमने यहाँ पर निकालना है। तो बच्चों, इस लाइन ने ए सी लाइन को यहाँ पर क्रॉस किया है, यहाँ पर पॉइंट लेना है एफ और यहाँ पर पॉइंट लेना है ई।
ये ई पॉइंट है और ये बी वाला पॉइंट है। तो बच्चों ई एफ लाइन को हमें यहाँ पर एक पैरेलल लाइन बनाना है। तो वो कैसे बनाना है, तो ए डी और एफ इसे हमें बाइसेक्ट करना है। तो डी पर कंपास का स्टील वाला पॉइंट रखना है और यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली डिस्टेंस कंपास में लेकर इस प्रकार से एक आर्क बनाना है। अब बच्चों यहाँ पर ध्यान देना है, बहुत केयरफुली से यहाँ पर आपको देखना है। ए डी लाइन को इस आर्क ने यहाँ पर क्रॉस किया है और इस आर्क ने ई एफ लाइन को यहाँ पर क्रॉस किया है। यहाँ पर नाम देना है वाई और यहाँ पर नाम देना है एक्स। ये नाम नहीं दिए तो भी चलेगा, दिए तो आपको समझ में आएगा। तो एक्स पर कंपास का स्टील वाला पॉइंट रखकर एक्स वाई के हाफ से थोड़ा ज़्यादा डिस्टेंस कंपास में लेके यहाँ पर एक आर्क बनाना है इस प्रकार से। अब उसी रेडियस से, उसी डिस्टेंस से उस आर्क पर दूसरा आर्क बनाना है। दोनों आर्क एक दूसरे को यहाँ पर क्रॉस हुए, उस पॉइंट को और डी पॉइंट को क्या करना है, जोड़ना है इस प्रकार से। अब इस बाइसेक्ट ने ए सी लाइन को यहाँ पर क्रॉस किया है, वहां पर पॉइंट लेना है, उसे नाम देना है जी टू। अब हमें जी वन पॉइंट को लेना है, तो वो कैसे लेना है, देखो यहाँ पर एफ पर कंपास का स्टील वाला पॉइंट रखकर हमें जी टू इतना कंपास में डिस्टेंस लेना है, उसी रेडियस से ई पॉइंट से यहाँ पर एक आर्क बनाना है। आर्क ने इस लाइन को यहाँ पर क्रॉस किया है, वहाँ पॉइंट मिला है, उसे नाम देना है जी वन। जी वन और जी टू को जोड़ना है इस प्रकार से। उसके बाद इस लाइन ने ए डी लाइन को यहाँ पर क्रॉस किया, उसे नाम देना है ओ। ओ ये होगा हमारे सेमी सर्कल का, अर्धवृत्त का सेंटर पॉइंट। अब हमें ओ और डी इतना कंपास में डिस्टेंस लेना है और यहाँ पर एक हाफ सर्कल बनाना है। यहाँ पर आपका जो ज्योमेट्रिकल इंस्ट्रूमेंट है ये बहुत अच्छे वाले चाहिए, इसको पेंसिल को पॉइंट ज़्यादा चाहिए, ये भी अच्छे वाला चाहिए, तभी आपको सही इफेक्ट देगा। तो बच्चों इस प्रकार से हमने वो सेंटर पॉइंट से यहाँ पर हाफ सर्कल बनाया है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन को हमने यहाँ पर सॉल्व किया है। इस सेक्टर में हमने हाफ सर्कल बनाया है। बच्चों आज का ये क्वेश्चन आपके समझ में आया हो, अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ। Thank you.